दूसरे स्तर के जोड़ अभ्यास में आपका स्वागत है। हम कुछ सवालों से शुरुआत करते हैं। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे, यह समझेंगे कि इस तरह के सवालों को कैसे हल करें। तो आइए देखें। मान लो मेरे पास 11 जमा चार है। आप कहेंगे कि मुझे अभी दो अंकों की संख्याओं को जोड़ना नहीं आता। कोई बात नहीं, इसे करने के दो तरीके हैं। पहले आपको यह जानना है कि एक अंक वाली संख्याओं को जोड़कर उसमें हासिल को कैसे इस्तेमाल करते हैं। हम यह भी देखेंगे कि चित्र द्वारा इस तरह के सवाल को मन ही मन में कैसे हल करते हैं। तो हम पहले 11 के सबसे दाएँ अंक को देखेंगे। हम इसे इकाई का अंक कहते हैं, है ना? और यह एक जो बाएँ तरफ़ है, इसे हम दहाई का अंक कहते हैं। मैं शायद आपको बहुत उलझा रहा हूँ। धीरज रखिए, इसी से आगे चलकर हर चीज़ आसान होगी। तो आप इकाई के स्थान को देखते हैं और कहते हैं कि यहाँ पर एक है। अब आप इस एक को लेकर इसके ठीक नीचे वाली संख्या में ऐसे जोड़ देते हैं। इस तरह एक जमा चार होगा पाँच। आप जानते थे कि एक जमा चार बराबर पाँच। और मैंने यहाँ पर यही तो किया, मैंने कहा कि यहाँ एक जमा चार बराबर पाँच। अब मैं इस एक पर पहुँचता हूँ। इस एक में जोड़ने के लिए यहाँ कुछ भी नहीं है। इस तरह एक में कुछ नहीं जोड़ें तो एक होता है, इसलिए हम यहाँ एक रखते हैं। तो 11 जमा चार बराबर है पंद्रह। और इस तरह आप जान जाते हैं कि यह तरीका वाकई काम करता है। आइए इसे समझने के लिए हम इसे कुछ अन्य तरीकों से करके देखते हैं। यदि मेरे पास 11 गेंद हैं तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ये ग्यारह हैं, ठीक? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। और अब मैं गाते हुए कहूँगा एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। मेरे गाने को आप नज़रअंदाज कीजिए, माफ़ कीजिए, ये मेरा पागलपन है। ठीक है, तो ये हुई ग्यारह और हम इनमें चार जोड़ने जा रहे हैं। एक, दो, तीन, चार। हमें बस इतना करना है कि गिनती करें कि अब हमारे पास कुल कितनी गेंदें हैं। इस तरह एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह हुई। पंद्रह। लेकिन हर बार आपको इस तरह करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें ज़्यादा समय लगता है। लेकिन आप अगर उलझ जाते हैं तो गलती करने की बजाय ज़्यादा समय लगाना बेहतर होगा। अब हम इसे दिखाने के दूसरे तरीके को देखें। आइए एक संख्या रेखा खींचें। मुझे नहीं पता कि आपने पहले कभी कोई संख्या रेखा देखी है या नहीं, लेकिन अब आप देखने वाले हैं।
और संख्या रेखा पर मैं बस सभी संख्याओं को क्रम में रखता जाता हूँ। शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच। मैं इन्हें पास पास लिखता हूँ ताकि पंद्रह तक लिख सकूँ। छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह और आगे भी। इन तीर संकेतों का मतलब है कि संख्याएँ दोनों दिशाओं में बढ़ रही हैं। असल में संख्याएँ शून्य की बाईं ओर भी जा सकती हैं, ये आप बाद में सीखेंगे। खैर चलिए अपने सवाल की ओर लौटें। तो हमारे पास 11 है, मुझे 11 पर गोला लगाने दीजिए। आइए देखें संख्या रेखा पर 11 कहाँ है। 11 यहाँ है, ठीक। और हम इसमें चार जोड़ने वाले हैं, तो इसका मतलब हम 11 में चार और शामिल करने जा रहे हैं। यानी हम संख्या रेखा पर दाहिनी ओर आगे बढ़ रहे हैं क्योंकि संख्याएँ इस दिशा में बड़ी होती जाती हैं। एक, दो, तीन, चार, हम पंद्रह पर हैं। एक बार फिर इसमें बहुत समय लगता है, लेकिन आप अगर कभी उलझन में पड़ गए या भूल गए कि एक जमा चार कितना होता है, तब आप इस तरीके से भी कर सकते हैं। चलो अब हम कुछ मुश्किल सवाल हल करें। तो चलिए अब हम 28 जमा सात हल करते हैं। ठीक है, आठ जमा सात। यदि आपको जवाब पता है तब तो आप पहले से ही सवाल को हल करना जानते हैं। आप यहाँ पर सही जवाब लिख सकते हैं, पर मेरे ख्याल से जोड़ने का कुछ और बुनियादी अभ्यास करना अच्छा होगा, इसलिए हम एक बार फिर से इसे संख्या रेखा पर कर सकते हैं। तो अब हम एक संख्या रेखा खींचते हैं, आठ जमा सात। अब की बार मैं इसे शून्य से शुरू नहीं करने वाला, मैं इसे पाँच से शुरू करता हूँ क्योंकि यदि आप बाईं ओर बढ़ते रहेंगे तो आप शून्य पर पहुँच जाएँगे। चलो देखते हैं, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह आदि। ऐसे ही सौ, एक हजार, लाख, करोड़, अरब तक चलता रहेगा। लेकिन हम कर क्या रहे हैं? हम आठ से शुरू करते हैं क्योंकि ये आठ जमा सात है। हम जानना चाहते हैं कि आठ जमा सात क्या होता है, इसलिए हम आठ से शुरू करते हैं और हम इसमें सात जोड़ने जा रहे हैं। मैं इसका रंग बदलता हूँ इस तरह, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात तक जाते हैं। इस तरह आठ जमा सात बराबर पंद्रह।
और जैसे जैसे आप अभ्यास करते जाएँगे, आपको यह याद हो जाएगा कि आठ में सात जोड़ने पर पंद्रह या छः में सात जोड़ने पर तेरह आदि आदि होता है। दरअसल बीच बीच में आप संख्या रेखा पर भी अभ्यास कर सकते हैं और गेंदों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब हम जानते हैं कि आठ जमा सात बराबर हैं पंद्रह। चलो एक नई चीज़ सीखते हैं। आपको यहाँ नीचे पूरे पंद्रह नहीं लिखने हैं, आप यहाँ पाँच लिखते हैं यहाँ, और इस एक को आप हासिल की तरह ले जाकर वहाँ ऊपर रखते हैं। आगे चलकर मैं आपको बताऊँगा कि क्यों यह एक काम की चीज़ है, और आपको शायद इसका कुछ कुछ अंदाज़ा भी हो रहा है, क्योंकि एक दहाई के स्थान पर है और यह दहाई का स्थान है। चलिए मैं आपको उलझन में नहीं डालता। इस तरह आपके पास यह एक है और इसे दो में जोड़ते हैं तो आपको पैंतीस मिलता है, क्योंकि एक जमा दो बराबर तीन, ठीक है? इस तरह आपका उत्तर आया पैंतीस। आप यह पूछ सकते हैं कि क्या वाकई 28 और 7 का जोड़ 35 होता है? मैं इस पर इस तरह सोचना चाहूँगा, यह तो हम जानते हैं कि 8 और 7 का जोड़ 15 है, ठीक? शायद आपको बड़ी संख्याओं के सवाल हल करने में समस्या होगी। तो 18 जमा सात, अब इस पैटर्न को देखिए, 8 जमा सात बराबर पंद्रह, अट्ठारह जमा सात, अब आप कहेंगे कि मैं ये 18 कहाँ से ले आया, लेकिन आप मुझ पर ज़रा भरोसा तो रखें। 18 और 7 का जोड़ 25 है, 28 जमा सात बराबर पैंतीस, जो अभी अभी हमने किया। यह एक तरीका है जांचने का। और इसी तरह अड़तीस जमा सात पैंतालीस होता है। अब देखिए यहाँ एक छोटा सा पैटर्न बन रहा है। आप चाहें तो वीडियो को थोड़ी देर रोककर इस पर विचार कर सकते हैं। इसे समझने का एक और तरीका देखें। यदि मेरे पास 28 है और इसमें एक जोड़े तो 29 होता है, यदि दो जोड़े तो यह 30 होता है, यदि तीन जोड़े तो यह 31 होता है, यदि चार जोड़े तो यह 32 होता है, यदि पाँच जोड़े तो यह 33 होता है, यदि छह जोड़े तो यह 34 होता है, और यदि सात जोड़े तो यह फिर से 35 होता है। ठीक, मैंने बस इतना किया कि बोलता रहा। यदि मैं इसमें एक और जोड़ता तो यह थोड़ा सा अधिक हो जाता, एक थोड़ी बड़ी संख्या। आइए हम कुछ और मुश्किल सवाल हल करते हैं। तो हम क्या कर रहे हैं, हम निन्यानवे में नौ जोड़ते हैं। अब नौ में नौ जोड़े तो क्या होता है? यदि आप नहीं जानते हैं तो आप इसे संख्या रेखा से या गोला बनाकर हल कर सकते हैं। यही एक तरीका है जिससे आप धीरे-धीरे सब जान जाएँगे। नौ में नौ जोड़ने पर उत्तर अठारह मिलता है। नौ जमा नौ बराबर अठारह, इस तरह नौ जमा नौ, और आप आठ को यहाँ नीचे लिखें और एक को आगे ले जाएँ हासिल की तरह, और अब यह बस एक जमा नौ है। अच्छा, आप तो जानते ही हैं कि एक जमा नौ बराबर दस है, और इस एक को आगे ले जाने की कोई जगह नहीं है, इसलिए आपको पूरी की पूरी संख्या यहाँ नीचे लिखनी है। इस तरह निन्यानवे जमा नौ बराबर एक सौ आठ। आइए हम एक और सवाल हल करते हैं।
मान लो हम कहें छप्पन जमा सात तो छः और सात का जोड़ कितना? छः और सात का जोड़ है तेरह। ठीक? अगर आप उलझन में हैं तो दोबारा लिख लीजिए और इसके बाद आपको मिलेगा एक जमा पाँच, एक जमा पाँच है छः और जवाब हुआ तिरसठ। हमने जो किया है उसे यदि आप समझ गए तो आप जोड़ के दूसरे स्तर के सवालों को हल करने के लिए तैयार हैं। मज़े कीजिए।